आज हम गुप्त ऊष्मा अर्थात Latent heat पर चर्चा करेंगे। क्या होती है गुप्त ऊष्मा? नाम से तो कुछ ऐसा लग रहा है कि जो छुपी हुई ऊष्मा होगी वही गुप्त ऊष्मा होगी। बिल्कुल सही है, छुपी हुई ऊष्मा। अब कैसे कि देखिए यहां पर ये एक ग्राफ है, हालांकि ये पैमाने के अनुसार नहीं है, पर फिर भी इस ग्राफ से मैं आपको कुछ बताता हूं, फिर अपन गुप्त ऊष्मा की परिभाषा पर आएंगे। जैसे यहां देख लीजिए, ये ताप है और ये ऊष्मा है, ठीक है। तो ये मान लीजिए ये ताप और ऊष्मा का एक ग्राफ मैंने यहां पर आपके सम्मुख रखा है। इसको मैं बताने का प्रयास करता हूं कि सपोज आपके पास माइनस टेन डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर कोई आ, कुछ बर्फ की मात्रा है, ठीक है। अब आपने उसको गर्म किया, तो जब आप गर्म करते हैं तो गर्म करने पर आप क्या कर रहे हैं, उसको ऊष्मा दे रहे हैं। तो देखिए आपने गर्म करने पर उसको ऊष्मा दी और ऊष्मा देने से उसका ताप बढ़ा और ताप बढ़ते बढ़ते कहां तक आ गया, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तक। तो आपने क्या किया, आपके पास माइनस टेन डिग्री सेंटीग्रेड पर कुछ बर्फ है, आपने उसको गर्म किया, क्या होगा, ताप बढ़ेगा और बर्फ जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंच जाएगा, ठीक है। अब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड क्या है, ये तो बर्फ का गलनांक है, ठीक है ना। तो यहां ये आप इसको कहेंगे जो बर्फ का गलनांक होता है वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड मतलब 273 केल्विन, ठीक है। अब आप और गर्म करो इसको, आप और गर्म करेंगे तो क्या होगा, और गर्म करने पर क्या होगा, बर्फ पिघलेगी, ठीक है। ये बर्फ पिघले पिघलना शुरू हुई, आपने और गर्म किया, देखिए ये आपका ये ऊष्मा आप देते जा रहे हैं, मतलब आप उसको और गर्म कर रहे हैं, तो बर्फ ने पिघलना शुरू किया। लेकिन आश्चर्यजनक रूप से इस ग्राफ में यहां देखिए स्ट्रेट लाइन है, मतलब बर्फ पिघल रही है, पानी बन रहा है, लेकिन टेम्परेचर कितना है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ही है। टेम्परेचर नहीं, ताप नहीं बढ़ रहा है, ऊष्मा देते जा रहे हैं, बर्फ पिघलती जा रही है, पर ताप नहीं बढ़ रहा है, ताप वही का वही है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। यहां इस जगह तक जब तक कि सारा बर्फ पानी में नहीं बदल जाए तब तक ताप नहीं बढ़ता, चाहे आप ऊष्मा देते रहें, ठीक है। जैसे ही सारा बर्फ पानी में बदलता है कि अब आपके द्वारा जो दी गई ऊष्मा है उससे क्या होता है, उस दी गई ऊष्मा से ये ताप बढ़ना क्या होता है, शुरू हो जाता है। इस तरीके से ताप का बढ़ना क्या होता है, शुरू हो जाता है। तो यहां हम देखते हैं कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड मतलब जो बर्फ का गलनांक है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, उसमें आपने देखा कि बर्फ पिघली, ऊष्मा देने पर बर्फ पिघली, परंतु उसका ताप नहीं बदला, ताप वही का वही रहा, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। पूरी बर्फ की मात्रा जब पानी में बदल गई, फिर उसके बाद में फिर जो है ताप बढ़ना शुरू हुआ। तो फिर ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर ये आपने इस ताप पर जो इस बर्फ को जो ऊष्मा दी थी वो ऊष्मा गई कहां?
ये ऊष्मा कहीं नहीं गई, बल्कि ये ऊष्मा वहीं कहीं है, है ना। ये ये क्या हो रहा है, ये बर्फ की अवस्था बदलने में वहां लगी हुई थी। और ये बर्फ की जो अवस्था बदलने में लग रही है, मतलब ठोस को किसमें बदल रही है, द्रव में बदल रही है, इस ऊष्मा को ही कहते हैं संगलन की गुप्त ऊष्मा। क्या बोलते हैं इसको? संगलन की गुप्त ऊष्मा, जो अवस्था परिवर्तन के काम आ रही है। बर्फ को किसमें बदल रही है? पानी में बदल रही है। संगलन समझ रहे हैं? संगलन मतलब गलन की प्रक्रिया, गलन की जो प्रक्रिया है, मतलब ठोस जब द्रव में बदलता है तो उस प्रक्रिया को संगलन कहते हैं। तो ये संगलन की गुप्त ऊष्मा है कि ये बर्फ जो पानी में बदल रहा था, तो ये जो संगलन हो रहा है बर्फ का पानी में बदलना, इसकी गुप्त ऊष्मा है। मतलब ये जो अवस्था बदल रही है, इस अवस्था को बदलने में जो लगी हुई ऊष्मा है उसे हम कहेंगे संगलन की गुप्त ऊष्मा। और एक और मजेदार बात अभी आपको यहां दिखाई दे रही है कि ये जो पानी में जब ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की जो बर्फ है जो यहां से चली है, और ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का पानी ये यहां तक, तो डेफिनेटली आपको यहां दिखाई दे रहा है कि ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के पानी में तो ऊष्मा ज्यादा है, परंतु जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की बर्फ भी जीरो का भी ताप जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का पानी उसका भी ताप जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, परंतु बर्फ में ऊष्मा कम है और पानी में ऊष्मा क्या है, ज्यादा है। इसी से पता चल रहा है कि ये जो है, ये जो गुप्त ऊष्मा है, मतलब ये ऊष्मा अवस्था परिवर्तन में लग गई या लग रही है। ठीक है, अब आगे बढ़े। चलिए, अब ये तो आ, पानी में बदल गई, पानी आप गर्म करते रहे, गर्म कर, गर्म करते रहे और आप आ गए यहाँ हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड तक। अब हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड क्या है? यह है जल का क्वथनांक, बॉइलिंग पॉइंट, इसको बोलते हैं तीन सौ तिहत्तर केल्विन, ठीक है ना। अब उबलते हुए जल का टेम्परेचर है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। अब यहां आप देख रहे हैं और टेम्प आप अपने आपने और ऊष्मा दी, ठीक है, सौ डिग्री सेंटीग्रेड ताप तो हो गया उबलते जल का, आप ऊष्मा दे रहे हैं, आप और ऊष्मा दे रहे हैं, देखिए आप आगे बढ़ते जा रहे हैं, आपने और ऊष्मा दी। पर आप यहां एक मजेदार बात देख रहे हैं कि पानी उबल रहा है, भाप में बदल रहा है, पानी उबल रहा है, भाप में बदल रहा है, लेकिन जब तक पानी है, मतलब पानी की थोड़ी सी भी मात्रा है, तो जो भाप है इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेंटीग्रेड या भाप का ताप 100 डिग्री सेंटीग्रेड ही है। मतलब क्या हुआ कि उबलते जल का तापमान जो है वो वही है, इसे आपने ऊष्मा दी, ठीक है, तो ये वाष्प या भाप बनती रहती है, परंतु ताप वही रहता है। इस प्रकार यहां भी क्या हो रहा है, ये जो ऊष्मा आप दे रहे हैं, यहां भी आप जो ऊष्मा दे रहे हैं, इसको आप जो गर्म कर रहे हैं, वो उससे ताप नहीं बदल रहा है, ताप तो वही है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। तो फिर ये ऊष्मा कहां जा रही है? ये भी अवस्था परिवर्तन में काम आ रही है। मतलब पानी किसमें बदल रहा है? भाप में बदल रहा है। जब पूरा पानी भाप में बदल जाता है तब फिर आपके द्वारा जो दी गई ऊष्मा है वो इस तरीके से फिर जो है टेम्परेचर को बढ़ाने के काम आ जाएगी। तो हम कहेंगे कि ये जो ऊष्मा है जो अवस्था परिवर्तन के काम आई, मतलब पानी को भाप बनाने में काम आई है, यह है वाष्पन की गुप्त ऊष्मा, क्योंकि यहां वाष्पन की प्रक्रिया हो रही है तो इसे हम कहेंगे वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। तो डेफिनेटली हम गुप्त ऊष्मा से एक बात समझे कि जो गुप्त ऊष्मा है वो कहीं ना कहीं, मतलब वो चाहे आप बर्फ से पानी बना रहे हो, चाहे आप आ, पानी से भाप बना रहे हो, अवस्था परिवर्तन में काम में आ रही है। तो ये जो अवस्था परिवर्तन में काम में आ रही ऊष्मा है, इसे ही हम Latent heat या गुप्त ऊष्मा कहेंगे। यहाँ पर इसे हम संगलन की गुप्त ऊष्मा कहेंगे, तो यहाँ हम इस पर इसको वाष्पन की गुप्त ऊष्मा कहेंगे। मतलब आप देख लीजिए कि आप जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की बर्फ है, पिघल रही है, टेम्परेचर फिर भी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, और पिघल रही जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, जब तक कि पूरे पानी में कन्वर्ट नहीं हो जाती जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। अब आप गर्म कीजिए, जब आप गर्म करेंगे तो ताप बढ़ेगा। मतलब ये जो यहां से है कि समान ताप और बढ़ती हुई ऊर्जा, एनर्जी बढ़ रही है लेकिन टेम्परेचर सेम है, और ये क्या है, zero degree centigrade, zero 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 है ना। तो ये जो यहां आप ऊष्मा दे रहे हैं और फिर भी ताप नहीं बढ़ रहा है, तो ये जो आपने ऊष्मा दी है डेफिनेटली। अब यहां देखिए, यहां मैंने अभी अभी हाल आपसे चर्चा की थी कि यहां जो यहां जो एनर्जी है, मतलब बर्फ के जो बर्फ में जो एनर्जी है और उतने अमाउंट के पानी में जो एनर्जी है, तो किसमें एनर्जी ज़्यादा है? पानी में एनर्जी ज़्यादा है, परंतु टेम्परेचर दोनों के क्या है, सेम है। तो ये जो डिफरेंस ऑफ एनर्जी, हम यही तो बात कह रहे हैं कि इसको इससे कन्वर्ट होने में जो एनर्जी लगी है वही उसकी क्या है, गुप्त ऊष्मा है। तो मेरे ख्याल से गुप्त ऊष्मा का कांसेप्ट बिल्कुल क्लियर हुआ होगा। अब हम चाहें तो इसको डेफिनेशन के रूप में थोड़ा सा और देख लेते हैं ताकि बच्चों के क्वेश्चन आंसर्स भी हो जाएं। ठीक है, मैं उसको वहां भी क्लियर करने का प्रयास आपको करूंगा। आइए देखते हैं। देखिए, अब गुप्त ऊष्मा पर बात कर रहे हैं तो चलिए अब डेफिनेशन पे आ जाते हैं कि आपने कहा कि वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम ठोस है, ठीक है, और मान लीजिए वही आप ठोस, वही अपन बात कर रहे थे बर्फ की, है ना। और वायुमंडलीय दाब तो हमने इसलिए शब्द यूज कर लिया क्योंकि हमें पता है कि टेम्परेचर जो प्रेशर है, मतलब दाब जो है ना, दाब के बढ़ने से भी क्या होता है, अवस्था में परिवर्तन हो सकता है, दाब के बदलने से अवस्था में परिवर्तन हो जाता है। तो हमने इसलिए फिक्स कर लिया कि वायुमंडलीय दाब है, ठीक है। इसलिए ये ज़्यादा इतना आपको रटने की जरूरत नहीं है। वायुमंडलीय दाब का मतलब ये है कि ऐसा दाब जो पूरी प्रक्रिया के दौरान समान रहेगा, ठीक है। तो वायुमंडलीय दाब पर एक केजी ठोस, अब यहाँ एक केजी का भी कोई बहुत विशेष मतलब नहीं है, मतलब वो है कि जो अमाउंट आपने एक बार ले लिया है, चाहे बर्फ ली है, तो वो फिक्स है, मतलब उसको कम ज़्यादा मत कीजिएगा, ठीक है। अब एक केजी ठोस को उसके गलनांक पर, गलनांक मतलब वही, अगर आपने बर्फ लिया तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर, द्रव में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे संगलन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। मतलब क्या हो रहा है कि जो बर्फ है वो पानी में बदलेगी, तो पानी में बदलने के लिए उसको जो अवस्था परिवर्तन के लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी उसे संगलन की गुप्त ऊष्मा कहेंगे। ठीक है, अब यहां एक शब्द बढ़ गया वायुमंडलीय दाब और एक किलोग्राम ठोस, तो कोई बात नहीं, ये तो ये हम आ, हमारे कुछ मेजरमेंट्स ले रहे हैं कि भाई हम वायुमंडलीय दाब पर फिक्स हैं, और हम ये भी कह रहे हैं कि भाई हमारे पास मात्रा जो है वो भी फिक्स है, लेकिन आपने जो डेफिनेशन है मूल रूप से वो क्या है, ठोस को द्रव में बदलने के लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी उसे संगलन की गुप्त ऊष्मा कहेंगे। ठीक है, मतलब ये देखिए यहां आपका ये बर्फ पिघल रहा है, टेम्परेचर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ही है, ठीक है, लेकिन अवस्था में क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है। तो डेफिनेटली यहां पर क्या हो रहा है कि ये संगलन की गुप्त ऊष्मा यहां काम आ रही है, मतलब जो आप ऊष्मा उसको दे रहे हैं वो एक्चुअली संगलन की गुप्त ऊष्मा है जो अवस्था परिवर्तन के काम आ रही है। अर्थात ठोस द्रव अवस्था परिवर्तन के लिए जो गुप्त ऊष्मा है उसे ही हम क्या कहेंगे, संगलन की गुप्त ऊष्मा। अब आप एक बात और समझे कि ऐसा क्यों हो रहा है। एक्चुअली क्या है कि जो जल के कण हैं वो जल के कणों ने यहां ज्यादा ऊष्मा क्यों है, अब किसकी ऊष्मा ज्यादा है, तो आप कह रहे हैं यहां जल के कणों की ऊष्मा ज्यादा है, यही कहा ना आपने कि यहां पर क्या है, ये जो जल है इस जल के कणों की जो ऊष्मा है, मतलब अभी अगर आप ये पूरा जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के पानी में कन्वर्ट हो जाए तो जो जल के कणों की जो ऊष्मा है, है ना, आ, मतलब जल के कणों की जो एनर्जी यूं कह सकते हैं ऊष्मा है, ऊर्जा है, वो बर्फ के बर्फ के जो कण है उनकी ऊष्मा है ऊर्जा से क्या है, थोड़ी ज्यादा है। क्यों? क्योंकि जल के कणों ने क्या किया कि संगलन की गुप्त ऊष्मा के रूप में क्या कर लिया है, अतिरिक्त ऊष्मा अवशोषित कर ली है। तो हम ये कह सकते हैं कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड मतलब 273 केल्विन पर जल के कणों की ऊर्जा उसी तापमान पर बर्फ के कणों की ऊर्जा से क्या होती है, अधिक होती है। मतलब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जो जल के कण है, ये भी मान लीजिए बर्फ पूरी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की जो बर्फ है वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के पानी में बदले, ठीक है, तो जो पानी है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का उसमें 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 क्या है, उसकी ऊर्जा ज्यादा है। उसकी ऊर्जा ज्यादा क्यों है? कि उसने संगलन की गुप्त ऊष्मा के रूप में एक्स्ट्रा एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली है, ले ली है, है ना, तो उसके पास एनर्जी क्या है, ज्यादा है। लेकिन गुप्त ऊष्मा क्या है, अवस्था परिवर्तन में जो ऊष्मा लगी है वो गुप्त ऊष्मा है, ठीक है। मतलब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की जो आ, बर्फ है वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के जब पानी में बदली तो हम कहेंगे ये संगलन की गुप्त ऊष्मा के कारण ऐसा हुआ है, संगलन की गुप्त ऊष्मा वहां यूज हो गई, तो वो आपकी वही डिफरेंस जो है यहां बन के आ रहा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लेते हैं हमारी जो वाष्पन की गुप्त ऊष्मा उसको ले लेते हैं। तो अब देखिए बिल्कुल मैं सेम बना रहा हूं यहां पे कि वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम द्रव, देखिए मैं इस डेफिनेशन को और इस डेफिनेशन को आप देखिए बिल्कुल सेम बना दी मैंने। देखिए आप कि वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम द्रव को उसके क्वथनांक, अब आप बता दीजिए वायुमंडलीय दाब पर क्या करना है, एक किलोग्राम द्रव को उसके क्वथनांक, क्वथनांक मतलब हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड मतलब 373 केल्विन पर वाष्प में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। मतलब एक किलोग्राम द्रव ले लिया आपने, वही वायुमंडलीय दाब ले लिया, इससे तो कोई ज्यादा मतलब है नहीं, है ना, वो सिर्फ अवस्थाओं। अब अवस्था परिवर्तन की बात देखो आप कि द्रव को किसमें बदल रहे हैं, वाष्प में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता हो रही है, द्रव वाष्प में कन्वर्ट हो रहा है तो जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता हो रही है उसे वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। यहां हमने कहा था कि ठोस द्रव में कन्वर्ट हो रहा है तो जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता हो रही है उसे संगलन की गुप्त ऊष्मा कह रहे हैं। यहां, यहां हमने कहा कि जो बर्फ है वो पानी में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता हो रही है उसकी, उसको उसकी, अ, संगलन की गुप्त ऊष्मा कह रहे हैं। और यहाँ हमने कहा कि जो द्रव है मतलब पानी है वो भाप में बदलने के लिए जितनी ऊष्म ऊर्जा की आवश्यकता पड़ रही है उसे वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कह रहे हैं। मतलब द्रव वाष्प अवस्था परिवर्तन करना है तो गुप्त ऊष्मा को क्या कहेंगे हम, वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कहेंगे। और एक बात और समझी हमने कि चूंकि उसको, आ, वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा के रूप में, आ, एनर्जी मिली हुई है तो इसलिए 100 डिग्री सेंटीग्रेड, अगर 100 डिग्री सेंटीग्रेड की बात करें मतलब 373 केल्विन पर, तो भाप के कणों की जो ऊर्जा होगी वो उसी तापमान पर जल के कणों की ऊर्जा से क्या होगी, अधिक होगी। क्योंकि क्यों होगी? क्योंकि भाप के कणों ने वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा के रूप में एक्स्ट्रा एनर्जी को एब्जॉर्ब किया हुआ है, इसलिए उसकी ऊष्मा क्या होगी, ज़्यादा होगी। हमने अभी ग्राफ में भी देखा था। और यही कारण है कि आपको अगर 100 डिग्री सेंटीग्रेड का जल और 100 डिग्री सेंटीग्रेड की अगर भाप आपको अगर, अ, स्पर्श करना हुआ महसूस करें तो आप देखेंगे कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड की भाप से हम अधिक जल जाते हैं 100 डिग्री सेंटीग्रेड के जल की तुलना में, क्योंकि उसमें एनर्जी क्या है, ज़्यादा है। तो मेरे ख्याल से, अ, गुप्त ऊष्मा का एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ होगा। धन्यवाद।